सुर्म कोड के दौरा असुचित जाती और जन जाती के बीच में क्रीमी लेट जागू करने का फैसला सुर्म को क को पूंते हैं यह फैसला वाविश्य में आ सकता है यह बात मैने पहले ही जब TOP bạn C का ये लागू किया गया था। उसmee में 14ल जञाती के लोगों को इसके बारे में सत्रक किया था और और उसी समय 143 जञाती ओर जन जाती के लोगों को कहा था कि वो बीसी को कुपिरी्मिलेपकर संत लागू करना कि बविश्य में सीएस्टी लोगों के लिए खत्रा हो सकता है आखिरकार वह बात सब्साबित हुई जो सुप्रिम कोड में जजेश बैठे हुए है उन लोगों के पास जानकारी नहीं है ऐसा नहीं है उनके पास जानकारी है कि अनुसूचित जाती का जो परसेंटेज है है 15 फर्सेंट जाठेशाप परशेंट को हैंड़ेट परसेंट अभी तक फूलफिल नहीं हुआ है हंड़ेट परसेंट का फूल यह हुआ उसके पहले ऑखी क्रिमी लेयर लागो करना यह सिद्ध करता है कि क्रिमी लेयर के आधार पर जो सीटे काली रहेगी उन सीटों पर जेनरल केटेगरी के लोगों को भरती करने का मौका सरकार को क्लब दो जाएगा यह असल में एक तरह से के आरक्षन को नुकसान पहुचाने का और उनका कोटा फुल्फिल होने से रोकने के चडियंद्र का हिच्छा है और यह फैसले देने वाले जो जजेस हैं वो केवल अपने जाती वर्गों का हित ध्यान में रखते हुए ऐसा कर रहे हैं ऐसा उनके फैसले को पढ़ने के बाद इसा लगता है उन्होंने उस वर्ग का ध्यान नहीं रखा उनके पास डाटा भी है सरकार के पास का डाटा वो मंगा सकते थे और उनको जानकारी हो सकती थी कि उनका कोटा 100% अभी तक फुल्फिल नहीं हुआ और वह ऐसा स्टैंड ले सकते थे नहीं पूर्ण स्टैंड ले राइने वाले नागरिकों के बीच में धेद्वाव हो गया है उन को क्या है इसकि ब्रामन चट्रीं और मित जैती के लोग रागू करना चाहिए था कि जिनका एक निश्चित आर्थिक कैपेसिटी है ऐसे लोगों को सरकारी नवक्रियों में बिल्कुल जगा नहीं होगी ऐसा निनने होना चाहिए था अगर वो ऐसा करते तो वो जो सक्षम लोग है वो दूसरे तरह अपने लिए रास्ते खोल सकते थ दिया और उन लोगों को खुला चोड़ दिया उनके अंदर जो आर्थिक दुस्ट्री से बहुत संपन्न लोग है उन लोगों को अलाव कर दिया तो जो ब्रामन चत्री वैश्य लोग है उनके साथ और कंपेर करो SCST OBC के साथ तो यह भेदवाव किया गया है ऐसा लगता है स अगर अगर मान दो अनुसुचित जाती और जन जाती के लोगों के अंदर से क्रीमिलेर निट कर दिया है अगर ऐसा कर दिया है तो फिर सवाल खड़ा होगा कि अनुसुचित जाती और जन जातीयों का पोटा पुरा करने के लिए गुनवत्ता धारक लोग कहां से जो अनुसुचित जाती के अंदर ज्यादा से ज्यादा फिच्वे वज़के लोग है क्या वो मैट्रिक तक अपना जो पूरा नहीं हो रहा था और जो अधूरा रहे जाएगा वह उचे जाती के ब्रह्मत्त श्यत्रिय वहिश्यों को उसकी भरपाई करने का मुका मिलेगा यह निर्ण है उचित नहीं है इसे नहीं बाना जाता तो यह दो सिद्दांत मतलब आप गुनवत्ता धारक भी आप लोग नहीं बिले और अगर लोग चाहिए तो उसमें निश्यत रूप से अनुसूची चाती के लिए क्रिमी लेयर लागो नहीं किया जा सकता क्योंकि अनुसूची चाती के अंदर थोड़े बहुत जो आर्थी दूस्ती से सब्चम रोग है वही अपने बच्चों को आयर दिलाने में कामिया और उसके द्वारा कोटा पुरा हो सकता है अभी ही कोटा पुरा नहीं है तो पुरा होने के पहले करें लागो करने का तर्क ही जायज नहीं 200 प्रसंट गलत तर्क है यह फैसला नहीं है इसको माना नहीं जा सकता मैं भारत सरकार को अनुरोद करता हूं इ करने से इंकार कर यहीं सरकार इंकार नहीं करती है तो इसके विरोज में भारत बंद का ऐलान करेंगे पूरी सब्वटी शक्ति इस काम के लिए